जय भोले की।
जय भोले की।
भोले जी कहाँ से आ रहे हैं आप और कहाँ जा रहे हो?
देखो जी, मैं आ रहा हूँ गांव ढेकोला से।
जी।
और हमारी ससुराल है गांव खेड़ी।
जी।
वहाँ से हमारे साले साहब हैं टीकाराम जी, जो कि पिछली साल भी यहाँ पे कावड़ लेने के लिए आए थे।
जी, बहुत अच्छे। बहुत सुंदर जी।
और तो उन्होंने हमें भी आशीर्वाद दिया इस बार। भो,
ये तो भोले की कृपा है सबके ऊपर जी।
भोले जी की तो कृपा रहती है ही खैर।
तो आपको कैसा लग रहा है? आप, आप पहली बार कावड़ लेने जा रहे हैं आप?
मैं पहली बार लेने जा रहा हूँ और जो यहाँ आनंद आ रहा है ना, उसका तो कोई कंपैरिजन ही नहीं है।
जवाब नहीं। जी जी कैसे भला?
वो इसलिए है, एक तो सड़कें बहुत अच्छी हैं, गवर्नमेंट ने सड़कें इतनी बढ़िया बना रखी हैं, जबकि कई जगह हमें लैंड स्लाइडिंग भी मिली है, लेकिन उसको भी साथ ही साथ वो ठीक कर रहे हैं, मतलब कोई दिक्कत नहीं किसी तरह की भी।
जी। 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 बहुत सुंदर जी। जी।
और दूसरी जो यहाँ शिविर लगे हुए हैं, उनकी वजह से तो यहाँ ना खाने पीने की दिक्कत है कोई, ना ठहरने की दिक्कत है।
जी। जी। जी।
इतनी अच्छी सुविधा उन्होंने की हुई है और इतनी बहुत अच्छी और श्रद्धा जो है ना, उसका तो कोई कंपैरिजन ही नहीं है कि वो तो इतना श्रद्धा के साथ मतलब रोकते हैं और उनका इतना मतलब वो तो जाने ही नहीं देते, वो तो कहते हैं यहीं रुक जाओ, जो कि संभव नहीं है।
मतलब साफ सफाई बढ़िया है। जी। जी जी जी। जी। तो आने वाले आने वाले शिव भक्तों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
मैं तो ये कहूंगा कि यहाँ आए, कोई दिक्कत नहीं है, बस अपने मन के अंदर ये धारण करें कि भाई मुझे जो है ये परिक्रमा, ये जो है कावड़ यात्रा करनी है, बस इतना ही करो।
जी। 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 अभी आप कहाँ किस स्थान पर पहुंचे अभी आप आ रहे हैं?
टिहरी का जो है डैम है ना, इसके पास ही है।
जी।
यहाँ पीछे आप देख सकते हो, यहाँ पीछे रुका हुआ है गंगा जल।
जी।
ये सारा जो है टिहरी डैम जो है उसी का ही ये सारा जल है पीछे।
जी जी। बांध यहाँ पर बनाया हुआ है। गंगा जल कैसा लग रहा है आपको देखने में बताइए।
अरे नीला है और बहुत ही सुंदर, ये तो दृश्य ही बहुत सुंदर है। ये तो दृश्य को ऐसे लगता है देखते ही रहो इसको।
जी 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 जी। जी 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 जी।
इसके अंदर जो है पहाड़ है इतने ऊंचे ऊंचे, नीचे गंगा जल है कितना शांत एकदम आराम से, नीचे खेती बाड़ी हो रही है, हल चल रहे हैं।
जी। जी जी जी।
मतलब
यानी कि जो भटकते लोग हैं उनका मन लग सकता है और प्रभु की ओर बढ़ सकते हैं वो।
यहाँ वो आएंगे तो उनको अच्छा ही लगेगा, उनको बहुत ही अच्छा लगेगा और उनका मन लगेगा।
जी जी।
और क्योंकि यहाँ दिक्कत कुछ नहीं है ना भाई, देखो ना तो यहाँ सोने की व्यवस्था पूरी है ना सोने की, अरे कुछ नहीं है, सोचने की जरूरत नहीं है, कोई महिला कोई पुरुष का कोई चक्कर नहीं है, सब बराबर है एकदम।
जी। सुरक्षा भी पूरी है यहाँ पर, महिलाओं के लिए भी सुरक्षा है। जी। जी जी जी। बोलो हर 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 हर।
महादेव महादेव।
बहुत सुंदर।